Hello students, welcome to class. और आज की जो स्टोरी है, चैप्टर है, वो है the adventure. And the adventure is a science fiction. अब आप लोगों को हम जो चैप्टर कर रहे हैं उसमें दो तीन चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है। एक तो आपको कैरेक्टर्स के बारे में पूरा पता होना चाहिए, दूसरा उसकी जो शॉर्ट समरी है वो पता होनी चाहिए, और कुछ जो वोकेबलरी है, जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं वो आपको पता हो तो आप इजीली उस स्टोरी को लिख सकते हैं। इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर का ध्यान देना है कि स्ट्रक्चर कौन-कौन से यूज़ हो रहे हैं। तो एक सिंपल सा स्ट्रक्चर है जिसमें कि आप चार से पाँच लाइंस हर स्टोरी की हमें इसी तरह से देखने को मिलेगी कि जिसमें हम किसी चीज़ का क्या करेंगे, एक क्वालिटी बताएंगे। जैसे हमने कहा this story the adventure is a science fiction, ये एक क्या है, इज़ का यूज करके हम क्या कर रहे हैं, क्वालिटी बताने की कोशिश कर रहे हैं किसी चीज़ की। अब पहले आ जाते हैं यहाँ पे कैरेक्टर लिस्ट में, तो हमारे पास जो कैरेक्टर है उसका, उसके बारे में देखते हैं। प्रोफेसर गायतोंडे के बारे में हम बात कर रहे हैं तो वो है आपका हिस्टोरियन। क्या है, अगर हम प्रोफेसर गायतोंडे के बारे में बात करें तो वो क्या है, आपका हिस्टोरियन है। और साथ ही साथ वो क्या है, एक अच्छा ऑरेटर है। He is a great orator. Orator का मतलब होता है वक्ता। सो, अब हमारे पास दो लाइंस अगर मुझे लिखनी है पेपर पे तो मैं किस तरह से लिखूंगा, Professor Gaitonde is a historian and he is a great orator. So हमने ही का यूज़ करके अपना सेंटेंस कंप्लीट किया। आगे चलते हैं, अगर मुझे दूसरे कैरेक्टर के बारे में बात करनी है, राजेंद्र देश पांडे, पांडे के बारे में, तो हम देखेंगे a good friend of Professor Gaitonde. तो वो किसका फ्रेंड है, गायतोंडे का फ्रेंड है। तो हम लिखेंगे he is friend of Professor Gaitonde. तो चलिए वन बाय वन कैरेक्टर्स देखते हैं, उसके बाद स्टोरी देखेंगे। So Professor Gaitonde is a historian. तो लिखने के बारे में, स्ट्रक्चर के बारे में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। बाकी आप आगे देखेंगे कि अब क्योंकि यहाँ पे मेल ही हैं सारे, तो हम ही से स्टार्ट कर रहे हैं और हम आगे लिखते चलेंगे। जैसे वर्ब्स हमें अगर पता है तो हम इजीली लिख पाएंगे। और कुछ स्ट्रक्चर आप लोगों को इस तरह से दिख रहे होंगे, he is patient, he is historian, he is great orator. तो इस तरह से आपको ये स्ट्रक्चर क्या करना है, he is friend of Rajendra Prasad. तो इस तरह के आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं। और he lives, he tries, he goes, he comes, he takes, he makes effort, इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे स्ट्रक्चर। तो चलिए आगे चलते हैं। And has delivered many speeches, उसने बहुत सारी स्पीचेस क्या की हैं, डिलीवर की हैं। तो यहाँ पे आपकी वर्ब क्या है, तो आप वर्ब्स को ध्यान देते चलिए। वैसे लास्ट में, वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को वर्ब भी अंडरलाइन करके बताऊंगा।
डिलीवर्ड मैनी स्पीचेस, उन्होंने बहुत सारे स्पीचेस दिए हैं। He leaves no stone unturned, यहाँ पे he leaves no stone unturned का मतलब होता है, लीव नो स्टोन अनटर्न का मतलब होता है कि जितना प्रयास हम कर सकते हैं उतना प्रयास उसने किया to find the truth behind the battle of Panipat. तो यहाँ पे आ, मुझे एक स्टूडेंट ने पूछा था कि इन्फिनेटिव क्या होता है, तो इन्फिनेटिव यही जहाँ पे टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो तो हम उसे इन्फिनेटिव बोलते हैं, सिंपल, ठीक है। तो हम बाद में जैसे यहाँ पे टू फाइंड हो गया, टू लिसन हो गया, इस तरह का कहीं पे भी आपको कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगी तो वही इन्फिनेटिव है। The truth behind the battle of Panipat and the conflicting thoughts about it. यहाँ पे वो क्या जानने की कोशिश कर रहा है, सच्चाई जानने की कोशिश कर रहा है कि बैटल ऑफ पानीपत क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, and conflicting thoughts about it, और उसके बारे में जो कन्फ्लिक्टिंग थॉट्स थे, ठीक है, जिनमें आ, हम बोलते हैं कन्फ्लिक्ट का मतलब होता है संघर्ष, तो विचारों में संघर्ष कहने का मतलब है कि बहुत सारे ऐसे कन्फ्लिक्टिंग थॉट हैं बैटल ऑफ पानीपत के बारे में कि कुछ आ, कुछ कहते हैं और कुछ कुछ अलग बातें बताते हैं उसके बारे में। He is patient enough to listen to others version of story history and understands things from every possible angle. तो यहाँ पे क्या है कि वो बहुत आराम से पेशेंट, धैर्यपूर्वक क्या करता है, सुनता है सभी की हिस्ट्री को, जो भी जिस तरह की भी हिस्ट्री लोग बताते हैं बैटल ऑफ पानीपत के बारे में, और फिर समझने की कोशिश करता है कि हर एंगल से उसको समझने की कोशिश करता है। तो ये प्रोफेसर गायतोंडे के बारे में है। आगे देखते हैं राजेंद्र देशपांडे के बारे में। A good friend of professor Gaitonde, ये फ्रेंड है प्रोफेसर गायतोंडे का, और he tries to solve the confusion. अब देखिए ही ट्राइज टू सॉल्व, फिर से आपको इन्फिनेटिव देखने को मिल रहा होगा, ही ट्राइज और कंस्ट्रक्शन है आपकी ही प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो इस तरह से चल रही है कंस्ट्रक्शन। आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए तो आप इजीली लिख पाएंगे इस स्टोरी को। He tries to solve the confusion of Professor Gaitonde by taking practical examples of quantum theory and catastrophe theory. तो जो प्रोफेसर गायतोंडे का फ्रेंड है वो उसको राजेंद्र देशपांडे, वो क्या करता है, क्वांटम थ्योरी और कैटेस्ट्रॉफी थ्योरी, इन दोनों थ्योरीज के जरिए हिस्ट्री समझाने की कोशिश करता है, किसको, अपने फ्रेंड को। अब अगर हम इस स्टोरी के बारे में देखें कि स्टोरी का बैकग्राउंड क्या है, तो उसे देख लेते हैं, थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा स्टोरी के बारे में। The story the adventure is a science fiction. ये क्या है आपका, एक साइंस फिक्शन है। Is based on the conflicting thoughts of historian. तो एक हिस्टोरियन, हिस्टोरियन जो प्रोफेसर गायतोंडे है, उसका, उसके दिमाग में काफ़ी कन्फ्लिक्टिंग थॉट्स हैं बैटल ऑफ पानीपत के बारे में, तो ये स्टोरी उसी पर बेस्ड है। Professor Gaitonde is on a journey like never before. His experience make him feel that history is different from reality.
और उसका जो एक्सपीरियंस है वो कहता है कि जो हिस्ट्री है वो रियलिटी से थोड़ा सा क्या है, चेंज होती है। He finds himself in an odd situation where the history he read is different from the reality. और वो एक अपने एक सिचुएशन में पहुँच, एक सिचुएशन को इसमें बताता है, एक्सप्लेन करता है, जहाँ पर कि वो जानता है कि जो हिस्ट्री उसने पढ़ी थी वो रियलिटी से बिल्कुल अलग थी। Also he tries to figure out the mystery. वो फिगर आउट करना चाहता है। फिगर आउट मतलब होता है जानना, ठीक है, वो जानना चाहता है, फिगर आउट करना चाहता है the mystery behind the conflicting history. और वो इस कन्फ्लिक्टिंग हिस्ट्री के पीछे क्या करना चाहता है, सच्चाई जानना चाहता है। He goes to a library to look for answer and eventually वो he goes to a library. बहुत सिंपल सेंटेंसेस हैं, इस तरह के सेंटेंसेस से आप स्टार्ट कर सकते हैं लिखना और फिर आप धीरे धीरे अच्छे सेंटेंसेस लिख पाओगे। तो वो जाता है, एक लाइब्रेरी में जाता है to look for answers and eventually, और आखिरी में, अंत में क्या होता है, he finds a new turn to history and how things can be seen from different perceptions. और लास्ट में उसे हिस्ट्री का, हिस्ट्री के अलग परसेप्शन के बारे में पता चलता है और हिस्ट्री के जो नए टर्न हैं, नई तरीके की हिस्ट्री का उसको पता चलता है। अब देखते हैं, दो चीज़ें हो चुकी हैं, दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, उसका बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड में सिंपली ये है कि जो प्रोफेसर गायतोंडे है वो थोड़ा कन्फ्लिक्टिंग थॉट उसके उसके माइंड में है। कन्फ्लिक्टिंग थॉट मतलब कि उसे अलग अलग विचार उसके दिमाग में है हिस्ट्री के बारे में। अब देखते हैं the adventure summary of summary in English. So Jayant Narlikar ने इस स्टोरी को लिखा है, wrote the adventure in a very informative and interesting form. He has given the student the perfect combination of history and science. तो ये जो है ये क्या है, combination of history and science है आ, ये story. And we see that a historian professor Gaitonde somehow time travels. अगला जो वर्ड है, की वर्ड है, वो है टाइम ट्रैवल। तो जो हिस्टोरियन है वो टाइम ट्रैवल करता है इसमें इनटू the past, मतलब वो पास्ट में चला जाता है। ऐसा पॉसिबल होता नहीं है, लेकिन टाइम ट्रैवल के थ्रू ऐसा कर पाता है। Upon going in the past he experiences something which was never there before. और जब वो पास्ट में जाता है तो उसे एक अलग सा एक्सपीरियंस होता है। He finds himself in the city of Mumbai that he has never witnessed. अब वो जाता है, जब वो पास्ट में जाता है तो कौन सी सिटी में चला जाता है, he goes to Mumbai. वो मुंबई में जाता है। मुंबई उसे बिल्कुल नई दिखाई देती है, जैसी उसने देखी है वैसी नहीं होती है। The Mumbai he is presently is in very different from it actually is. तो यहाँ पे अब मुंबई क्या है, बिल्कुल डिफरेंट है। तो हम जब सेंटेंसेस लिख रहे होंगे तो इस तरह के वर्ड्स को हमें यूज करना आना चाहिए। He gets down at Victoria Terminus station. तो यहाँ पे देखिए कहाँ पे वो उतरा है, गेट्स डाउन मतलब गाड़ी से जब वो उतरता है या वहाँ पे किसी भी चीज़ से उतरता है तो कहाँ पे उतरता है, विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन में वो उतरता है। तो ये जगह का नाम है। तो मुंबई में वो उस जगह पे उतरा है।
Where he finds it to be very clean surprisingly. तो और वो क्या है, वो जगह क्या है, बहुत क्लीन है। तो ये जो कीवर्ड्स uh, हैं ये आपके माइंड में होने चाहिए। The coaches of the train reads out. अब यहाँ पे देखिए, मैंने ये आपको क्लास में प्रैक्टिस करवाई थी कि हम ऑफ का यूज़ किस तरह से करते हैं। तो हमने कहा ट्रेन का कोच, तो कोच मीन्स होता है डिब्बा, तो coaches of the train reads out Greater Bombay Metropolitan Railway. तो कोच पे क्या लिखा हुआ था, डिब्बे पे लिखा हुआ था Greater Bombay Metropolitan Railway. Moreover the staff were of Anglo Indian and a few British officer. अब ध्यान देने वाली बात है कि वो कहाँ चला गया है, पास्ट में चला गया है, इसलिए वहाँ पे उसे क्या दिखाई दे रहा है, एंग्लो इंडियंस भी स्टाफ है और वहाँ पे जो ब्रिटिश ऑफिसर्स भी वहाँ पे घूम रहे हैं। Upon getting off the station Gaitonde saw the East India Company headquarters. और उसने ईस्ट इंडिया कंपनी के हेडक्वार्टर्स भी वहाँ पे देखे क्योंकि वो काफ़ी पीछे जा चुका है। Similarly there were buildings of mainly British brand and British banks. और जो बिल्डिंग्स हैं वो उसे किस तरह के दिखाई दे रहे हैं, ब्रिटिश ब्रांड और ब्रिटिश बैंक्स दिखाई दे रहे हैं। In fact his son's work place of Forbes was not even there. और जो गायतोंडे का बेटा है उसकी, उसका जो ऑफिस है फोर्ब्स का, वो भी वहाँ पर नहीं है। Thus in order to solve the riddle, जो पहेली है, रिडल मीन्स होता है पहेली, इस पहेली को सॉल्व करने के लिए he went to the library and read about the battle of Panipat. अब वो जाता है लाइब्रेरी में, देखिए he went to library and read about the battle of the Panipat. उसने बैटल ऑफ पानीपत के बारे में पढ़ा। Upon reading he finds out the details to be different from actually happened. और जब वहाँ पे उसने उस चीज़ के बारे में पढ़ा, बैटल ऑफ पानीपत के बारे में पढ़ा, तो उसे वो बिल्कुल अलग तरह की क्या मिली वहाँ पे डिटेल्स देखने को मिली। In fact he also reads that the British rule never made it, it to India which surprised him. और उसने, उसे पता चला कि अभी ब्रिटिश रूल uh, कभी इस तरह से इंडिया में नहीं था, तो उन्होंने uh, उसे इस चीज़ के लिए बहुत सरप्राइज फील होता है। After the visit to library he visited the Azad Maidan and got into a fight over there with the audience. वो कहाँ चला गया, उसके बाद वो आज़ाद मैदान में चला गया। तो देखिए वो मुंबई में जाता है, मुंबई में वो कहाँ जाता है, फिर उसके बाद वो वहाँ लाइब्रेरी में जाता है, फिर लाइब्रेरी के बाद वो आज़ाद मैदान में जाता है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, एक आपके दिमाग में एक पिक्चर बनती जानी चाहिए कि पहले वो मुंबई गया है एंड मुंबई से वो मुंबई में वो लाइब्रेरी जो जाता है, लाइब्रेरी में वो क्या करता है, फिर उसके बाद वो आज़ाद मैदान में जाता है। He visited the Azad Maidan and got into a fight with over there with audience. वहाँ पे जितनी ऑडियंस थी उनके साथ में वो uh, उसका झगड़ा होता है। After being thrown off stage, उसे लोग स्टेज से बाहर फेंक देते हैं। Gaitonde came out of his time travel experience and was lying unconscious in Azad Maidan. अब ध्यान देने वाली बात है कि वो अनकॉन्शियस मीन्स बेहोश, कहाँ पे लेटा हुआ है, आज़ाद मैदान में लेटा हुआ है। जब वो आ, बेहोशी की हालत में कहाँ पे लेटा हुआ है? आज़ाद मैदान में। और जो टाइम ट्रैवल एक्सपीरियंस है उसका वो वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। Thus he visits Professor Deshpande to get an explanation. अब वो किसके पास चला गया? प्रोफेसर देशपांडे के पास कि कुछ एक्सप्लेनेशन उनसे जानते हैं इसके बारे में, उनसे डिस्कशन करने के लिए चला जाता है। Upon his visit he learns about reality being different from through our senses. Thus the reality we live in can have many manifestations और डायमेंशंस। तो कहता है कि वहाँ पे जाके उसे पता चलता है कि जो रियलिटी हम अभी जी रहे हैं उनके अलग-अलग तरीके से मैनिफेस्टेशन, मतलब वो हमें अलग-अलग तरीके से एक्सपीरियंस हो सकती है, उनके अलग-अलग डायमेंशंस हो सकते हैं, तरीके हो सकते हैं। So physicist believe that there are many worlds existing other than the one we see through our senses. अब यहाँ पे जो फिजिसिस्ट हैं वो, वो ये मानते हैं कि बहुत सारे तरह के क्या हो सकते हैं, संसार हो सकते हैं, कई तरह के संसार हैं हमारे आसपास और हम उन्हें क्या करते हैं, अपने अलग-अलग सेंसेस के थ्रू उनको जानते हैं। Moreover he explains that Gaitonde transition into another world as he was presently in coma due to an accident. अब पता चलता है कि जो गायतोंडे है वो उसका एक एक्सीडेंट हो गया था और वो कहाँ था, कोमा में था, और इसलिए वो अनकॉन्शियस था और वो किसी और वर्ल्ड में क्या हो गया था, ट्रांजिशन हो गया था, मीन्स वहाँ चला गया था। Similarly as the last thing he was thinking about was the battle of Panipat, he went to that era only and was he saw was all in his mind. और क्योंकि वो बैटल ऑफ पानीपत के बारे में क्या कर रहा था, डिस्कशन कर रहा था हर जगह और बात कर रहा था, इसलिए यही उसके दिमाग में, जब वो कोमा में था तो ये सारी चीज़ें उसके दिमाग में चल रही थी। So conclusion of the adventure, अगर हम चैप्टर को कंक्लूड करें to sum up the adventure summary, we learn that there are other realities too apart from the ones we sense and they may seem real but are all in the head only. अब क्या होता है कि हमारे आसपास हम बहुत सारी चीज़ें इमेजिन करते हैं, लेकिन वो हमारे सिर्फ दिमाग तक ही सीमित है, या हम कहें कि हम अपने माइंड में भी कई तरह के ख्याल बना लेते हैं और कई तरह के रियलिटीज़ अपने दिमाग के अंदर हम बना लेते हैं, जो हम सोचते हैं उसको हम एक्सपीरियंस करना शुरू कर देते हैं। तो सिंपली अब हम, हम पेपर के बारे में बात करें कि पेपर बेस्ड, तो इसी के अगर आपको इतना आप लिख पाएंगे, एक पैराग्राफ या दो पैराग्राफ में इस स्टोरी को लिख पाएंगे, तो आप मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस इस चैप्टर से रिलेटेड आप कर पाएंगे। तो इस स्टोरी को ज़रूर अपनी नोटबुक में लिखिए। इसके जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं, जैसे वर्ब्स के बारे में आप लोगों को बता दूं, जैसे रोट आपका वर्ड है, यहाँ पे गिव आया है तो ये राइट की सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है आपकी गिव की, तो आप ये वर्ब्स ज़रूर लिख लीजिए अपनी नोटबुक में। एक्सपीरियंस, ये सभी क्या फाइंड्स, एंड इसी तरह से हम आगे चलेंगे तो ये आप लोगों को इसमें से आ, लिखनी है। जितनी वर्ब्स हैं उनको आप लोगों को क्या करना है, लिखते हुए चलना है। तो आप ये होमवर्क अपनी नोटबुक में ज़रूर मेंशन कीजिए और साथ ही साथ समरी ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए। Bye, take care.